हेलो डियर लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। आज का जो वीडियो है अगेन वो है Financial Management से रिलेटेड। यहाँ पे भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की हम बात करने वाले हैं। पिछला जो वीडियो मैंने पोस्ट किया था उसी में कुछ क्वेश्चंस और मैं ऐड कर रहा हूँ उस पीडीएफ में, और जल्दी वो पीडीएफ भी आपको मैं अवेलेबल करवा दूंगा। सो बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की, क्योंकि टिल क्वेश्चन नंबर 5 हम ऑलरेडी पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा और आई बटन पर क्लिक करके भी आपको वो वीडियो मिल जाएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और अच्छा लगा है वीडियो तो उसको लाइक भी करें। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हो सकता है उससे मिलते जुलते क्वेश्चंस आपको अपने बोर्ड एग्जाम्स में देखने को मिल जाएँ। तो बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 6 दिल्ली 2017 में पूछा गया था और क्वेश्चन कुछ इस टाइप का है। Somnath limited is engaged in the business of export of garments. In the past the performance of the company had been up to the expectation. तो पास्ट में जो कंपनी का परफॉर्मेंस था वो एक्सपेक्टेशंस के, जो भी उनकी एक्सपेक्टेशंस थी उसके हिसाब से चल रहा था। In line with the latest technology the company decided to upgrade its machinery. तो अब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बेसिस पे वो खुद को अपग्रेड करना चाह रहे हैं, यानी मशीनरी को अपग्रेड करना चाह रहे हैं। For this the finance manager Dalmia estimated the amount of fund required and the timing. तो जो उनके फाइनेंस मैनेजर हैं यानी मिस्टर डालमिया, उन्होंने क्या किया है, यहाँ पे जो फंड्स उन्हें चाहिए वो और प्लस किस टाइमिंग पे चाहिए, यानी कब चाहिए फंड्स, ये एस्टिमेट करा हुआ है। This will help the company in linking the investment and the financial decision on the continuous basis. तो इससे फ़ायदा कंपनी को ये होगा कि भाई कॉन्टीन्यूस बेसिस पे वो प्रॉपर तरीके से फंड्स अवेलेबल भी करवा पाएंगे और इन्वेस्टमेंट भी तरीके से कर पाएंगे। Dalmia therefore begin, uh, with the preparation of sales forecast for the next 4 years. तो यहाँ पे क्या किया मिस्टर डालमिया जो हैं उन्होंने नेक्स्ट 4 ईयर की फोरकास्टिंग भी करी है सेल्स की, यानी एस्टिमेट किया है कि कितनी सेल्स होगी। He also collected the relevant data about the profit estimates in the coming year. साथ ही साथ कमिंग ईयर्स में यानी जो आने वाले साल हैं उनमें प्रॉफिट का जो डेटा है उन्होंने एक एस्टिमेशन करा है कि कितना प्रॉफिट कंपनी को यहाँ पर होगा। By doing this he wanted to be sure about the availability of funds from the internal sources of the business. For the remaining funds he is trying to find out alternative source from outside. तो ये क्यों कर रहे हैं वो, उन्होंने इतनी कैलकुलेशन इसलिए करी है ताकि एक अमाउंट जो भी, अ, चाहिए यहाँ पर वो उनको इंटरनल सोर्सेज के थ्रू मिल जाए, ठीक है, और साथ ही साथ जो बचा हुआ पैसा है उसके लिए वो एक्सटर्नल सोर्स को ही यूज़ करेंगे। Identify the financial concept discussed in the above paragraph. तो आपको ये पूछा गया था कि आपको ये बताना है कि कौन सा फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट यहाँ पे, अ, डिस्कस हो रहा है। Also state the objectives of objectives to be achieved by the use of financial concept so identify. साथ ही साथ आपको ऑब्जेक्टिव्स भी बताने हैं उस फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट के जो इसमें डिस्कस किया, यानी आप जो आइडेंटिफाई करेंगे उसके बेसिस पे आपको आंसर देना है। तो भाई अगर बात करी जाए यहाँ पे किस कॉन्सेप्ट की बात हो रही है तो वो है फाइनेंशियल प्लानिंग, क्योंकि अब फाइनेंशियल प्लानिंग का मतलब ही है फाइनेंस की आप प्लानिंग कर रहे हो, कहाँ से पैसा आएगा कहाँ जाएगा, और यहाँ पे एस्टिमेशंस की बात हो रही थी। देन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं?
तो उससे पहले इन्होंने फाइनेंशियल प्लानिंग को डिफाइन भी किया है कि financial planning refers to planning regarding financial needs of the enterprise, various sources of raising funds and their optimum utilization, कि उनका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कैसे होगा, बेस्ट पॉसिबल यूज़ कैसे हो सकता है, फंड्स कहाँ से आएंगे, कैसे यूटिलाइजेशन होगा। तो ये सारी चीज़ें फाइनेंशियल प्लानिंग का पार्ट है। अब इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है? सो ऑब्जेक्टिव्स में फर्स्ट पॉइंट है आपका to ensure availability of adequate funds at the right time. Financial planning का सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ये भी होता है कि भाई फंड्स जो हैं वो अवेलेबल होने चाहिए, लेकिन प्रॉपर टाइम पे भी होने चाहिए। This involves proper estimation of funds required for different purposes such as for the purchase of long-term assets or to meet day-to-day expenses of the business. Apart from this, it is important to estimate the time at which the funds are to be made available. भाई सिंपल सा फंड है, आप फाइनेंशियल प्लानिंग में ये तो पता लगा रहे हो कि आपको कितना फंड चाहिए, लेकिन उसको राइट टाइम पे अवेलेबल करवाना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप राइट टाइम पे अवेलेबल नहीं कर पा-, पाए फंड्स को तो होगा क्या कि वो अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी जिसको आप एक्सप्लोर कर सकते थे। तो हमने लास्ट वीडियो में भी बात करी थी कि भाई जो फर्म होती है उसको ये देखना होता है कि फंड्स प्रॉपर टाइम पे अवेलेबल हो, बट इसका मतलब ये भी नहीं कि एक्सेस फंडिंग हो जाए, यानी कि अननेसेसरीली आपको फंड रेज नहीं करना है। अगर आपको ज़रूरत नहीं है उतने पैसे की तो आपको फंड्स उतने नहीं लेके आने हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपको भाई, अ, हंड्रेड रुपीज़ चाहिए, आप अपने एक फ्रेंड के पास जाते हो, उससे आप हंड्रेड रुपीज़ लेना चाहते हो एज अ उधार, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि वो आपको ऑफर कर रहा है फाइव हंड्रेड, तो अननेसेसरीली आपको फाइव हंड्रेड नहीं लेने हैं, क्योंकि अगर आप फाइव हंड्रेड लोगे तो क्या होगा, आपको भाई रिटर्न तो फाइव हंड्रेड ही करना है। ऑब्वियसली आप अगर लोन के फॉर्म में ले रहे हो तो अगर आपको हंड्रेड की रिक्वायरमेंट है तो हंड्रेड ही लो, उससे ज़्यादा मत लो। ऐसा नहीं कि आपने जब-, ज़बरदस्ती क्या किया, बहुत सारा पैसा ले लिया, अब आप इंटरेस्ट पे करोगे तो अगेन फर्म उसमें लॉस में जाएगी। सो यहाँ पे लिखा भी है कि जो एक्सेस फंडिंग है वो भी उतनी ख़राब है जितना कि इनएडिक्वेट फंडिंग, यानी कि अगर आपके पास प्रॉपर आपने अमाउंट फंड नहीं करवाया, आपके पास प्रॉपर फंड्स नहीं है, पैसा नहीं है, वो भी ख़राब है। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा अगर आप फंड रेज कर रहे हो वो भी चीज़ ख़राब है। So the financial manager must see to it that the company does not raise more than required capital. In any case if there is surplus cash और liquidity the excess fund should be utilise judicially. और अगर इन केस क्या होता है कि आपके पास ज़्यादा पैसा है, एक्सेस में कैश है, लिक्विडिटी ज़्यादा है, तो वहाँ पे फिर उन एक्सेस फंड्स का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कैसे करना है, ये भी फाइनेंशियल मैनेजर जो है या फाइनेंस मैनेजर जो है उसको ये चीज़ देखनी है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें कि आपको दिया गया कि M M limited is manufacturing a small car at its manufacturing unit in Pune. तो एक एम एम लिमिटेड नाम की कंपनी है जो कि स्मॉल कार्स बनाती है पुणे में। The demand for its car is increasing at the rate of twenty percent annually, और इनकी जो डिमांड है कार की वो ट्वेंटी परसेंट के रेट पे एनुअली बढ़ रही है। It is planning to set up new car manufacturing unit at Indore. और अब वो क्या करना चाह रहे हैं, एक नई यूनिट या नई फैक्ट्री जो है इंदौर में स्टार्ट करना चाह रहे हैं। For this the company will require approximately fifteen hundred crore rupees as fixed capital and four hundred crore rupees as working capital. तो इसके लिए इनको फिक्स कैपिटल चाहिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए की, साथ ही साथ चार सौ करोड़ रुपए की इनको वर्किंग कैपिटल चाहिए। फिक्स कैपिटल वर्किंग कैपिटल क्या है ये आपको ऑलरेडी पता होगी।
Then the company has already arranged for its working capital. तो कंपनी ने यहाँ पे क्या किया, वर्किंग कैपिटल तो अरेंज कर लिया है। अब यहाँ पे थ्री फैक्टर्स आपको बताने हैं जो फाइनेंस मैनेजर को कंसिडर करने होंगे, अपने माइंड में रखने होंगे while arranging its fixed capital की। जो फिक्स कैपिटल जब वो अरेंज करेंगे तो किस बेसिस पे करेंगे, कौन से फैक्टर्स उसको अफेक्ट करेंगे। ये क्वेश्चन आउटसाइड दिल्ली कंपार्टमेंट 2016 में पूछा गया था। सो अगर हम बात करें इसके आंसर की, तो जो फैक्टर अफेक्टिंग फिक्स कैपिटल होते हैं उसमें सबसे पहले आपका आता है नेचर ऑफ बिजनेस। भाई आपका बिजनेस किस टाइप का है ये चीज़ भी अफेक्ट करती है। जो ट्रेडिंग कंसर्न होती है उनको इन्वेस्टमेंट कम करनी होती है फिक्स एसेट्स में, बिकॉज उनके पास कोई भी मशीन या कुछ ऐसा नहीं होता इसमें कि उनको इन्वेस्टमेंट करनी पड़े। इसीलिए ट्रेडिंग कंसर्न जो होती हैं वो फिक्स कैपिटल में कम इन्वेस्ट करेंगी, या उनकी इन्वेस्टमेंट आप इन शॉर्ट कह सकते हैं फिक्स कैपिटल में कम होंगी as compare to the one who is manufacturing. जैसे इस केस में मैन्युफैक्चरिंग फर्म है तो ऑब्वियसली उनकी जो फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो ज़्यादा होगी, ठीक है। तो मैनेजर को ये ध्यान रखना पड़ेगा। सेकंड जो है scale of operation. Scale of operation में ये होता है कि भाई कितने बड़े लेवल पे आप काम कर रहे हो। ऑब्वियसली अगर एक ऑर्गेनाइजेशन लार्ज एरिया पे ऑपरेट हो रही है, वो बहुत बड़े लेवल पे ऑपरेट कर रहे हैं फर्म को, तो उनकी जो फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, क्योंकि उनकी प्लांट, मशीनरी और जो भी फिक्स एसेट्स हैं उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उनको करना पड़ेगा as compare to that particular firm जो कि एक छोटे लेवल पे ऑपरेट होती है। तो ये भी फैक्टर एक है जो ध्यान रखा जाएगा। Choice of technique, choice of technique में अगेन जो चीज़ आपने कैपिटल इंटेंसिव, लेबर इंटेंसिव के बारे में सुना होगा, तो अगर वो कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज़ करते हैं प्रोडक्शन की, इसका मतलब है ज़्यादा मशीन्स यूज़ करेंगे वो, तो ऐसी सिचुएशन में अगेन फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी बिकॉज उनको ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मशीन्स में लगाना पड़ेगा। अगर वो लेबर इंटेंसिव टेक्निक यूज़ करते हैं जहाँ पर लेबर ज़्यादा यूज़ होती है, मशीन्स कम होती है, तो अगेन वहाँ पे जो उनकी फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ऐसे ही बात आती है टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन की या टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन की। अब ऐसी फर्म्स जिनमें कि टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी जल्दी चेंज होती है जिन सेक्टर्स में, जैसे कि आईटी सेक्टर है, वहाँ पे क्या होता है आप खुद देखोगे अभी एक प्रोसेसर लॉन्च होगा, अभी एक नई टेक्निक आएगी, कुछ दिनों बाद वो प्रोसेसर अपग्रेड हो जाएगा, नया प्रोसेसर मार्केट में आ जाएगा। तो वो जो भी मशीन्स होंगी, जो भी वो कंप्यूटर्स या सिस्टम यूज़ कर रहे हो, क्या होता है वो उनकी वैल्यू डेप्रिशिएट होती जाती है, वो इतने एफिशिएंट नहीं रह जाते। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, कंटिन्यूसली उनको खुद को अपग्रेड करना पड़ेगा। जैसे कि आप ये भी देख सकते हैं कि आजकल आपने बिटकॉइन के बारे में या क्रिप्टो करेंसी के बारे में बहुत कुछ सुना होगा। तो क्रिप्टो करेंसी के लिए क्या होता है, क्रिप्टोज के लिए माइनिंग होती है। अब वो क्रिप्टो माइनिंग के लिए एडवांस सिस्टम चाहिए होते हैं, तो वो सिस्टम भी क्या होते हैं एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद ऑब्सलीट हो जाते हैं, क्योंकि वो कैलकुलेशंस करने के लिए या ब्लॉकचेन में जो भी कोडिंग चल रही है उसके लिए उनको बहुत ही सोफिस्टिकेटेड सिस्टम चाहिए होता है। तो बार बार क्या करना पड़ता है, उनको सिस्टम को अपग्रेड करना पड़ता है। तो ऐसे में क्या होती है, उनकी जो फिक्स कॉस्ट है वो ज़्यादा हो जाएगी। आप इन शॉर्ट ये कह सकते हैं उनकी जो फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो ज़्यादा होगी एज़ कंपेयर टू ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पर टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन बहुत देर में होता है। उसके अलावा ग्रोथ प्रोस्पेक्ट।
जितनी ज़्यादा ग्रोथ प्रोस्पेक्ट होगी, यानी कि जिस इंडस्ट्री में आप वर्क कर रहे हैं या जिस टाइप का बिजनेस आप ऑपरेट करते हैं, अगर उसमें ग्रोथ के चांसेस ज़्यादा हैं तो ऑब्वियसली फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा होगी as compare to that case जहाँ पे ग्रोथ के चांसेस कम हो। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें that is availability of financing alternatives. तो भाई अगर आप उस सेक्टर में काम कर रहे हैं जहाँ पर फाइनेंसिंग के ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं, जैसे कि लीज फाइनेंसिंग है सपोज, लीज फाइनेंसिंग में क्या होता है, आपने क्लास इलेवंथ में इस चीज़ को पढ़ा भी होगा। मान लेते हैं जो बिजनेसेस होते हैं वो क्या करते हैं, सेटअप लगाते हैं। अब अगर उनके पास एक ऑप्शन है कि उनको लैंड परचेज किए बिना कहीं पे लीज पे कोई चीज़ मिल रही है, एक टाइप का रेंट एग्रीमेंट जो कि बहुत ही लंबे टाइम ड्यूरेशन के लिए टेन टू फिफ्टीन ईयर्स के लिए, सो ऐसे में क्या होता है कि अगेन उनकी फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट जो है वो कम हो जाती है। ऐसे इन केस ऑफ आप अगर टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर देखेंगे तो हर जगह जहाँ पर भी मोबाइल टावर्स लगे हुए हैं, वो ऐसा नहीं है कि वो पर्टिकुलर लैंड जो है कंपनी ने परचेज कर लिया, बल्कि उसको क्या करते हैं, लीज पे लेते हैं so that they can pay rent and can use that particular land. अब ऐसे में क्या होता है, उनकी फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट कम हो जाती है। अब इसके जस्ट ऑपोजिट अगर हम चलें, मान लेते हैं कि उनको वो लैंड परचेज करना पड़ता, फिर वो टावर का सेटअप लगाते हैं, तो ऐसे में क्या होता है, कंपनी की फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि वो हर जगह लैंड परचेज करते तो ऑब्वियसली आप समझ सकते हैं कि किसी भी मेट्रोपॉलिटन सिटी में वो भी मेन एरिया के अंदर लैंड परचेज करना कितना कॉस्टली होगा। तो जो कंपनीज होती हैं वहाँ पे लीज फाइनेंसिंग का यूज़ करती हैं। तो ऐसे में जहाँ लीज फाइनेंसिंग अवेलेबल है वहाँ पे उनकी जो फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो थोड़ी कम हो जाएगी। देन नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका कोलैबोरेशन का। कोलैबोरेशन में क्या होता है कि अगर अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है कोलैबोरेशन के विद अदर फर्म्स, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं उनकी जो फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो कम हो जाती है। ऐसे बहुत सारी कंपनीज क्या करती हैं, आपस में कलेक्टिवली कोलैबोरेट करते हैं और एक सेटअप लगा लेती हैं जहाँ पर उन सबके कॉमन जो भी वर्क हैं वो होते हैं। तो उस केस में क्या होता है कि कंपनीज़ को, अ, जो अमाउंट होती है इन फिक्स कैपिटल वो कम इन्वेस्ट करनी पड़ती है। देन आपका नेक्स्ट पॉइंट आता है डाइवर्सिफिकेशन। डाइवर्सिफिकेशन का मतलब है कि आप एक, अ, सेक्टर में वर्क कर रहे हैं, उसके अलावा कोई डिफरेंट टाइप का प्रोडक्ट भी आप ऑफर कर रहे हैं, तो अगर डाइवर्सिफिकेशन है तो ऑब्वियसली वहाँ पे फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट जो है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि अगेन आपको डिफरेंट टाइप ऑफ एसेट्स में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर एट। ये एक बिल्कुल ही डायरेक्ट क्वेश्चन है और ये आउटसाइड दिल्ली कंपार्टमेंट 2016 में पूछा गया था। वैसे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, uh, क्वेश्चन है, मतलब डिविडेंड डिसीजन है, क्योंकि ये चैप्टर पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे पूछा गया था state any four factors that affect the dividend decision of an enterprise. तो किसी भी एंटरप्राइज के डिविडेंड डिसीजन को अफेक्ट जो है वो चीज़ें कौन-कौन सी करती हैं, कौन से फैक्टर्स हैं, तो वो ये हैं। यहाँ पे मैंने बहुत सारे फैक्टर्स आपको दिए हैं, इनमें से कोई से भी चार आप लिख सकते हैं, मतलब अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए या पाँच आ जाए तो पाँच लिख सकते हैं। सो डिविडेंड एक्चुअली क्या होता है, जो शेयर होल्डर्स ने इन्वेस्टमेंट करी होती है उसके बदले में जो उनको रिटर्न मिलता है, part of profit, that is called dividend. तो कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं? फर्स्ट पॉइंट आता है आपका earnings. Earnings are the major determinant of dividend decision as dividends are paid out of current and past earnings. तो भाई अर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है डिविडेंड डिसीजन में। अगर अर्निंग ज़्यादा होंगी तो ऑब्वियसली डिविडेंड भी अकॉर्डिंगली होगा, अर्निंग्स कम होंगी तो फिर से डिविडेंड जो है वो कम होगा या फिर उसके अकॉर्डिंगली कंपनी जो है वो आपको प्रोवाइड करेंगी। सेकेंड पॉइंट है स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग्स।
स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग्स में ये होता है कि भाई जो कंपनी होती है वो ये एनालिसिस करती है या असेस करती है कि करंट ईयर में अगर इनकम बढ़ी है यानी अर्निंग बढ़ी है तो किस बेसिस पे बढ़ी है। ऐसा तो नहीं कि आपने ये सोचा कि भाई करंट ईयर में अर्निंग्स बढ़ गई हैं ज़्यादा डिविडेंड डिक्लेयर कर दो, ऐसा नहीं होता है। Company over a period of time 2 3, uh, 4 years को कंपेयर करेगी, देखेगी कि अर्निंग किस बेसिस पे बढ़ी है, और जब उनको लगेगा कि अर्निंग स्टेबलाइज हो गई है, इंक्रीज हो रही है, then only they are going to declare the dividend at the higher rate या जो भी रेट वो देना चाह रहे हैं डिविडेंड का वो। Then stability of dividend, companies generally prefer to maintain stability of dividend while taking dividend decision. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्टर एक ये भी आ जाता है कि जो कंपनीज होती हैं वो भी ये चाहती हैं कि जो डिविडेंड है उसमें स्टेबिलिटी रहे, ऐसा नहीं कि कभी आप बहुत ज़्यादा डिविडेंड दे रहे हो, कभी आप बहुत कम डिविडेंड दे रहे हो। तो यहाँ पर ये फैक्टर भी होता है जो कंपनी को कंसिडर करना होता है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट आपका आती है ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़। ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ में क्या होता है कि जो कंपनीज होती हैं अगर उनके पास अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है तो फिर वो डिविडेंड कम देंगी, यानी कि अगर उनके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स हैं, उनको पता है कि हमें फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट करना है, ग्रोथ के ऑप्शन ज़्यादा हैं, तो कहीं ना कहीं कंपनी क्या करेगी, प्रॉफिट का बहुत सारा पार्ट जो रिटेन करेगी so that they can invest in future, और अभी वो कम डिविडेंड डिक्लेयर करेंगे। इसके जस्ट ऑपोजिट अगर ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है तो फर्म ज़्यादा डिविडेंड भी आपको दे सकती है। उसके अलावा बात करी जाए कैश फ्लो पोजीशन की, तो कैश फ्लो का मतलब होता है inflow and outflow of cash. So अगर, अ, जो फर्म है वो जब डिविडेंड डिक्लेयर करेगी तो उनको ये भी देखना पड़ता है कि कैश फ्लो पोजीशन क्या है। ऑब्वियसली क्योंकि जब डिविडेंड डिक्लेयर होगा, डिविडेंड पे किया जाएगा तो कैश का आउटफ्लो होगा, तो उनको ये भी देखना पड़ेगा कि भाई फर्म के पास एडिक्वेट फंड्स हैं या नहीं है। देन सिक्स पॉइंट आता है शेयर होल्डर्स प्रेफरेंस। सो यहाँ पे क्या होता है, शेयर होल्डर का जो प्रेफरेंस है वो भी कंपनीज को या मैनेजमेंट को ध्यान में रखना होता है, because variety of share holders होते हैं। कुछ लोग इन्वेस्ट करते हैं शेयर्स में कि जस्ट उनके पास कुछ एक्सेस फंड रखा होता है और वो चाहते हैं कि चलो ठीक है इसे इन्वेस्ट करते हैं, इससे प्रॉफिट अर्न करते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो कि उसको इन्वेस्ट कर देते हैं just to take, uh, experience of, uh, आप कह सकते हो कि जो आपकी फाइनेंशियल मार्केट है उसका क्या, ठीक है हम देखते हैं शेयर ट्रेडिंग कैसे हो रही है, क्या हो रहा है। एंड कुछ ऐसे भी शेयर होल्डर्स होते हैं जिन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया होता है ताकि रेगुलर इनकम उनको मिले। तो ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए भी डिविडेंड डिक्लेयर किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका है टैक्सेशन पॉलिसी। तो टैक्सेशन पॉलिसी में क्या होता है कि जो, अ, डिविडेंड्स होते हैं उनमें टैक्स लगता है, जितना ज़्यादा डिविडेंड डिक्लेयर होगा उतना ज़्यादा टैक्स लग जाएगा। सो कंपनीज को यहाँ पे टैक्सेशन पॉलिसी को भी कंसिडर करना पड़ता है बिफोर डिक्लेयरिंग द डिविडेंड। उसके अलावा स्टॉक मार्केट रिएक्शंस की बात करी जाए तो इसका मतलब ये होता है कि भाई जो स्टॉक मार्केट है वो कैसे रिएक्ट करेगा जब आप डिविडेंड डिक्लेयर करोगे। तो कंपनी कहीं ना कहीं ये चीज़ एस्टिमेट करती है कि कई बार क्या होता है जब आप डिविडेंड डिक्लेयर करोगे हायर रेट पे तो ऑब्वियसली आपके जो शेयर के प्राइस है मार्केट में वो भी क्या होंगे, राइज होंगे। सिमिलर वे में अगर आपने कम डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया तो आपके प्राइस जो है वो फॉल भी हो सकते हैं। सो ये सारे फैक्टर्स भी हैं जो कि कंपनी को कंसिडर करने पड़ते हैं। उसके अलावा access to capital market. Access to capital market का मतलब ये है कि जो कंपनीज हैं जिनको कि ईजिली कैपिटल मार्केट से पैसा मिल सकता है, यानी कि वो कैपिटल मार्केट में अपनी एक पोजीशन बनाए हुए हैं। सो ऐसे कंपनीज जो हैं वो क्या करती हैं, डिविडेंड ज़्यादा डिक्लेयर कर सकते हैं, क्योंकि at any point of time जहाँ पर उनको फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी वो सीधे कैपिटल मार्केट से पैसा उठा सकते हैं। लेकिन अगर ऐसी कंपनीज हैं जिनका कि कैपिटल मार्केट में ज़्यादा अभी आप कह सकते हो कि रेप्यूटेशन नहीं है, या आप ये भी कह सकते हो कि उनकी ज़्यादा पावर नहीं है, उनके पास इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है कैपिटल मार्केट की, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे वो लोग जब डिविडेंड डिक्लेयर करेंगे तो वो कम ही करेंगे, क्योंकि वो ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट को प्रॉफिट की रिटेन करेंगे फ्यूचर, अ, इन्वेस्टमेंट के लिए। देन नेक्स्ट पॉइंट है आपका लीगल कंस्ट्रेंट्स। तो इसमें होता है कि कंपनीज एक्ट के कुछ प्रोविजन हैं, साथ ही साथ दूसरे भी और भी लॉज हैं जिनको कि उनको फॉलो करना पड़ता है, अ, जिसके बेसिस पे डिविडेंड वो डिक्लेयर कम या ज़्यादा करते हैं। एंड देन आपका नेक्स्ट पॉइंट है जो कि लास्ट पॉइंट है, दैट इज कॉन्ट्रैक्चुअल कंस्ट्रेंट्स। तो इसमें कई बार क्या होता है कि जब कंपनी डिविडेंड डिसीजंस ले रही होती है तो उनको अपने कॉन्ट्रैक्ट्स का भी ध्यान रखना पड़ता है। कई बार क्या होता है उन्होंने लोन्स लिए होते हैं, जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग करी होती है, तो वहाँ पे भी कुछ ना कुछ ऐसे, अ, कॉन्ट्रैक्ट्स में टर्म्स एंड कंडीशंस डाली गई होती हैं कि वो कितना परसेंट तक डिविडेंड डिक्लेयर कर सकते हैं। तो ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रख के कंपनी जो है डिविडेंड के डिसीजंस लेती है। देन हमारा आता है क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 जो है हमारा वो है explain any 4 factors that affect the choice of capital structure of a company. और ये CBSE का जो सैम्पल क्वेश्चन पेपर था 2021 का उसमें रखा गया था। सो, जो कैपिटल स्ट्रक्चर है कंपनी का कैसे डिसाइड होता है, तो कुछ फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं। उसमें से पहला फैक्टर है कैश फ्लो पोजीशन। ऑब्वियसली जो साइज ऑफ कैश फ्लो होगा, यानी कि जो भी प्रोजेक्ट साइज होगा उसमें कैश फ्लो का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। बिकॉज अगर आपको यही नहीं पता होगा कि भाई इनफ्लो कितना होगा कैश का, आउटफ्लो कितना होगा, तो आप अकॉर्डिंगली बोरोइंग नहीं कर सकते। आपने ज़्यादा पैसा उठा लिया मार्केट से तो अगेन प्रॉब्लम ये होगी कि आपके ऊपर लीगल ऑब्लिगेशंस बढ़ जाएंगे, आपके ऊपर आप कह सकते हैं कि इंटरेस्ट ऑब्लिगेशंस बढ़ जाएंगे। सो हमेशा कैश फ्लो जो होता है उसे कंसिडर किया कर जाना चाहिए, सो दैट उसके बेसिस पे आपको ये चीज़ पता चल पाए कि फिक्स्ड ऑब्लिगेशंस कितने हैं और कितना, आ, जो इंटरेस्ट है वो आप बेयर कर पाओगे, यानी आपकी कंपनी जो है वो बेयर कर पाएगी और पे कर पाएगी। Then interest coverage ratio. The interest coverage ratio refers to a number of times earning before interest and taxes of a company covers the interest obligation. तो ये जो आपका ICR होता है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, आपने, अ, टर्म 1 में रेशियो एनालिसिस पढ़ा था अकाउंटेंसी का, उसमें आपने पढ़ा होगा। तो ये आपको बताता है कि भाई कितने टाइम्स आपकी अर्निंग है, अ, बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस, कि आप कितने टाइम्स अपने इंटरेस्ट ऑब्लिगेशंस को पूरा कर पा रहे हो, कितने टाइम्स आप, सपोज अगर ये 6 टाइम्स है तो इसका मतलब जो भी आपके ऑब्लिगेशंस हैं उनसे 6 टाइम्स आप अर्निंग कर पा रहे हैं, तो ऑब्वियसली आप इजीली पे कर देंगे अपने फिक्स कमिटमेंट जो भी हैं। ऐसे ही आपका डेप्ट सर्विस, अ, कवरेज रेशियो होता है DSCR। ये क्या बताता है आपको, it takes care of deficiencies refer to in the interest coverage ratio. तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो में जो भी कमियां रह गई हैं उसको ये कवर कर देता है, that is debt service coverage ratio. The cash profit generated by the operations are compared with the total cash required for the service of the debt and the preference capital. तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और जो भी आपके फिक्स्ड ऑब्लिगेशन चार्जेस हैं लॉन्ग टर्म बोरोइंग के, उनको जो आपको अमाउंट देनी है उसको ये चीज़ बताती है। नेक्स्ट जो हमारा फैक्टर है वो है हमारी कॉस्ट ऑफ डेट। तो होता क्या है कि जितने लोअर रेट पे आप, अगर आपकी कैपेसिटी यानी आपकी फर्म की पोजीशन ऐसी है कि आप लोअर रेट पे उधार ले सकते हो, लॉन्ग टर्म लोन ले सकते हो, तो सो वहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा डेप्ट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि आप, अ, क्या करेंगे, अगर आपको उधार मिल रहा है वो भी सस्ते रेट पे मिल रहा है तो ऑब्वियसली आप ज़्यादा से ज़्यादा उधार वहाँ पे लगा सकते हैं। Thus more debt can be used if debt can be raised at lower rate. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरे के पूरी फाइनेंसिंग या डेप्ट फाइनेंसिंग करते हैं, लास्ट में जो है आपका पूरा जो राइट है मैनेजमेंट का वो आपके क्रेडिटर्स के पास पहुंच जाए। सो अगेन इसको मिक्स किया जाता है। देन टैक्स रेट की अगर बात करी जाए तो higher tax rate makes डेप्ट रिलेटिवली चीपर। अब होता क्या है कि जो आपकी डेप्ट होती हैं, यानी कि जो भी आपका लोन्स होते हैं, उनमें क्या होता है वो इंटरेस्ट यानी कि इंटरेस्ट लेस हो जाता है पहले ही और फिर टैक्स लगता है। तो इस बेसिस पे क्या होता है कि हायर रेट ऑफ टैक्स जहाँ पर है उसके बेसिस पे बेटर ऑप्शन ये होता है कि आप डेट फाइनेंसिंग करें। Then flotation cost. The process of raising fund involve some cost. These consideration may affect the choice of डेप्ट and equity and hence capital structure. अब होता क्या है, फ्लोटेशन कॉस्ट का मतलब होता है कॉस्ट ऑफ रेजिंग फंड्स। जब हम शेयर इशू करते हैं मार्केट में तो बहुत सारी लीगल फॉर्मेलिटीज़ होती हैं जो पूरी करनी पड़ती हैं। रजिस्ट्रार के पास जाकर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देनी होती है, प्रोस्पेक्टस प्रिंट करवानी होती है। आज की डेट में तो खैर ई जो इलेक्ट्रॉनिक मेथड है उसके थ्रू होती है, बट अगेन बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी पड़ती हैं। ऐसी सिचुएशन में जो आपकी डेप्थ होती है वो क्या होती है, बहुत ही चीपर होती है एज़ कंपेयर टू इक्विटी। तो यहाँ पे ये फैक्टर भी कंसिडर करे जाते हैं कि कैपिटल स्ट्रक्चर में इन्वॉल्वमेंट किस चीज़ का होगा। उसके अलावा नेक्स्ट आपका जो है वो है risk consideration. Business risk depend upon fixed operating cost. Fixed operating cost results in higher business risk and vice versa. Total risk depends upon business risk and financial risk. तो रिस्क कंसिडरेशन भी होते हैं कि कौन सी चीज़ में ज़्यादा रिस्क है। सो ऑब्वियसली जो आपकी डेट होती है उसमें क्या होता है, उसमें भी रिस्क होता है इन्वॉल्व, क्योंकि आपको फिक्स्ड ऑब्लिगेशंस होंगे, इंटरेस्ट चार्जेस होंगे जो पे करने होंगे, बट इक्विटी में अगेन सारा का सारा रिस्क जो है आपका होता है। तो ये भी फैक्टर्स हैं जिनको कंसिडर किया जाता है। उसके अलावा बात आती है फ्लेक्सिबिलिटी की। To maintain flexibility it must maintain some borrowing power to take care of unforeseen circumstances. अब अगर अपने कैपिटल स्ट्रक्चर अच्छा बनाना है तो आपको अपनी जो भी बोरोइंग पावर है उसका फुलर यूटिलाइजेशन नहीं करना है, क्योंकि अगर आपने पूरा ही फुलर यूटिलाइजेशन कर लिया अपने बोरोइंग पावर का तो फ्यूचर में अगर कहीं पे चेंजेस थोड़े बहुत भी करने पड़े या रिक्वायरमेंट हुई फंड्स की तो एडिशनल फंड्स लाना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए हमेशा ये ध्यान रखते हुए कैपिटल स्ट्रक्चर बनाना चाहिए कि आपकी बोरोइंग पावर भी बची रहे। देन आपका नेक्स्ट पॉइंट है capital structure of other companies. Same जो मार्केट है यानी कि जो आपके कंपटीटर्स हैं उनके कैपिटल स्ट्रक्चर को भी आपको कंसिडर करना चाहिए before designing your own capital structure. तो आप अगर उनको कंसिडर करेंगे तो आपको उनके थ्रू भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि उनका कैपिटल स्ट्रक्चर किस टाइप का है और उस बेसिस पे आप अपना कैपिटल स्ट्रक्चर को भी डिसाइड कर सकते हैं। देन इसके अलावा स्टॉक मार्केट कंडीशन जो होती हैं वो भी अफेक्ट करती हैं। स्टॉक मार्केट कंडीशन का मतलब ये है कि भाई मार्केट में क्या चल रहा है, अगर वहाँ पे बूम है, ठीक है, या फिर रिसेशन है, तो अगर बूम पीरियड चल रहा है तो ऑब्वियसली वहाँ पर अगर आप शेयर इशू करते हैं तो आपको उससे बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे as compare to in case of recession. तो रिसेशन के केस में वहाँ पे आप डेट फाइनेंसिंग कर सकते हैं, लेकिन इन केस जहाँ पर बूम चल रहा हो मार्केट में वहाँ पर आप इक्विटी शेयर्स यूज़ कर सकते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज़ क्वेश्चन नंबर 10 और ये दिल्ली 2019 में पूछा गया था। यहाँ पे determining the overall cost of capital and the financial risk of enterprise depends upon various factors. Explain six such factors. So इस क्वेश्चन में बोला गया है कि भाई जो ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल होती है, फाइनेंशियल रिस्क होता है, वो डिपेंड करता है कुछ फैक्टर्स पे। आपको वो फैक्टर्स जो है बताने हैं, उनमें से सिक्स फैक्टर्स बताने हैं। सो यहाँ पे, अ, जो सबसे पहली चीज़ है वो है कॉस्ट। तो जो डिफरेंट टाइप की कॉस्ट होती है किसी भी सोर्स ऑफ फाइनेंस की, वो अफेक्ट करती हैं। जैसे कि रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है, fix rate of dividend to be paid on preference share capital, expectation share holders की क्या है, इक्विटी शेयर्स, शेयर कैपिटल अगर आपने करी है, तो ये सब भी फॉर्म ऑफ कॉस्ट है, तो इनको भी कंसिडर किया जाता है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में ऑलरेडी हमने इसको डिस्कस किया था। तो सेम चीज़ यहाँ पर है कि ये भी अफेक्ट करती है आपकी, अ, जो फाइनेंशियल रिस्क है उसको, और साथ ही साथ कहाँ से आप फंड को रेज करेंगे। Then risk, again, uh, risk factor, ये भी हमने अभी डिस्कस किया था कि जो डेप्ट कैपिटल होती है वो क्या होती है, रिस्कियर होती है एज़ कंपेयर टू इक्विटी। लेकिन अगेन इसमें होता क्या कि ये चीपर होती है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप बहुत ज़्यादा इसको इन्वॉल्व कर लें अपने कैपिटल स्ट्रक्चर में, कैपिटल में, otherwise it is going to create a problem. Flotation cost अभी हमने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस करी थी। फ्लोटेशन कॉस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि, अ, जब आप किस, अ, पॉइंट ऑफ टाइम पे कब आप इशू करने वाले हैं शेयर्स या आप डिबेंचर्स के थ्रू या किसी भी लॉन्ग टर्म, अ, बोरोइंग के थ्रू आप, अ, जो फंड है वो रेज करने वाले हैं, तो वहाँ पे जो फ्लोटेशन कॉस्ट होती है वो भी मैटर करती है। जनरली शेयर्स के केस में फ्लोटेशन कॉस्ट ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू जब आप बोरोइंग करते हैं थ्रू एनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। तो ये चीज़ें भी ध्यान में आपको रखनी पड़ेंगी। उसके अलावा कैश फ्लो पोजीशन, ये भी हमने डिस्कस करी थी पिछले क्वेश्चन में कि जो कैश फ्लो पोजीशन होती है वो भी इफेक्ट करती है। If the cash flow position of company is good तो पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तो यहाँ पे जो आप कर सकते हैं वो ये कि आप इजीली लोन ले सकते हैं। लेकिन अगर आपकी, अ, जो कैपिटल, मतलब आप इन केस अगर आपकी कैश फ्लो की सिचुएशन अच्छी नहीं है, कंडीशन अच्छी नहीं है, इनफ्लोज कम है, तो वहाँ पर आपके लिए रिस्कियर हो जाएगा अगर आप लोन के थ्रू फाइनेंसिंग करते हैं या फिर आप लॉन्ग टर्म लोन्स लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा level of fixed operating cost. तो बिजनेस में जनरली दो टाइप की कॉस्ट होती है, उसमें से एक फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है और एक फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट होती है। फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट जैसे rent of building, payment of salary, insurance premium, ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर हम फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट की बात करें तो उसमें इंटरेस्ट ऑन डेप्ट, साथ साथ में प्रेफरेंस शेयर, अ, अगर इशू करें हैं तो उसमें जो आप इंटरेस्ट पे करने वाले हैं वो सब भी इसका पार्ट है। If the level of fixed operating cost is in excess, it is better to keep the fixed financial cost at minimum. तो अगर आपकी फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट ज़्यादा है, यानी कि ये चीज़ें ज़्यादा हैं, तो वहाँ पे फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट को आपको लिमिट करना पड़ेगा, कम रखना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि आप अननेसेसरीली फंड रेज ना करें। Therefore डेप्ट capital should not be use. तो इस केस में आप जो है अवॉइड करें कि आप उधार लें या फिर आप लॉन्ग टर्म बोरोइंग करके आप अपने बिजनेस में लगाएँ। ऑन अगर इसके ऑपोजिट उसकी बात करी जाए तो अगर level of fixed operating cost low है तो फिर यहाँ पर जो डेप्ट कैपिटल है वो प्रॉफिटेबल है, यानी कि आपकी जो फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट है, सैलरी, बिल्डिंग रेंट और ये चीज़ें अगर कम है तो कहीं ना कहीं आपके लिए फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट, यानी कि अगर आप वहाँ पे फंड रेज कर लेते हैं तो वो it will be beneficial.
देन नेक्स्ट पॉइंट आपका कंट्रोल कंसिडरेशन। कंट्रोल कंसिडरेशन का मतलब होता है बिजनेस का कंट्रोल किसके हाथ में हो। अगर आप चाहते हैं कि आपके खुद के हाथ में हो या ओनर्स के हाथ में हो तो ऑब्वियसली वहाँ पे रिटेन अर्निंग या फिर ओनर्स फंड यूज़ करना ज़्यादा बेटर रहेगा as compare to borrowed fund, क्योंकि अगर आपने एक्सेस में बोरोड फंड यूज़ कर दिए तो जो कंट्रोल है कंपनी का वो चला जाएगा क्रेडिटर्स के हाथों में, यानी कि आपके जितने भी डिसीजंस होंगे उनको कहीं ना कहीं जो आपके क्रेडिटर्स हैं वो भी इन्फ्लुएंस करेंगे। सो, ये CBSE मार्किंग स्कीम के थ्रू ही आपको आंसर प्रोवाइड कराया गया है। रेस्ट नेक्स्ट वीडियो में और भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ मैं आऊँगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching the video.